हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सीईटी जो स्नातक स्तर परीक्षा 2023 है उसका रिजल्ट है वो जारी कर दिया है। तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि किस तरह से आपका रिजल्ट जारी किया है और कैसे आप अपना रिजल्ट है वो चेक करने वाले हैं। सारी बातें इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहे। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि इस तरह की जो अपडेट है वो आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। इसमें देखो आपका रिजल्ट जारी होने से पहले एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है जिसमें आपको बताया गया है कि किस तरह से आपका रिजल्ट है वो आने वाला है और किस तरह से आप चेक कर सकते हो। हालांकि अभी अपडेट कर दिया है, ये थोड़ी देर पहले नोटिस जारी हुआ था जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो इसमें देखो एक प्रेस नोट जारी हुआ है, इसमें बताया गया है बोर्ड द्वारा दिनांक सात व आठ जनवरी 2023 को आयोजित समान पात्रता परीक्षा स्नातक में कुल ग्यारह लाख सत्ताईस हज़ार छः सौ उनसठ अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। इनमें से आठ लाख तीस हज़ार अभ्यर्थी परीक्षा में उपस्थित रहे तथा तीन लाख चार हज़ार सात पाँच सौ अट्ठानवे अभ्यर्थी परीक्षा में अनुपस्थित रहे। आज दिनांक अट्ठाईस चार दो हज़ार तेईस को उक्त परीक्षा में उपस्थित व अनुपस्थित रहने वाले अभ्यर्थियों का परीक्षा स्कोर कार्ड जारी कर दिया गया है, जिसे बोर्ड की वेबसाइट जो अपनी R S M S S B की जो साइट है उसके माध्यम से देखा जा सकता है। अब देखो आपके जितने भी स्टूडेंट हैं उनका एक तो क्या है कि आपका जो स्कोर कार्ड है वो जारी कर दिया है, किस तरह से आपका रिजल्ट बनाया गया है इसके बारे में भी एक नोटिस जारी हुआ है, उसमें भी कई क्वेश्चन डिलीट किए हुए हैं कई पारियों के अंदर। तो इस तरह से आपका जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया है। आपका स्कोर कार्ड है वो आपको जो राजस्थान कर्मचारी चयन की जो साइट है उसके ऊपर मिल जाएगा, या फिर आप अपनी जो S S O I D है उसके माध्यम से अपना रिजल्ट है वो चेक कर सकते हो, स्कोर कार्ड चेक कर सकते हो। अगर वैसे नहीं देख पा रहे हो तो आपका जो रिजल्ट का जो डायरेक्ट लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा जो भी ये नोटिस इसके बाद एक और जारी हुआ है तो वो नोटिस भी आपको हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप है उस पर मिल जाएगा। उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, वहाँ जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे आपको इनकी जो पीडीएफ है वो प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो सभी स्टूडेंट्स जिनका सीईटी क्लियर हो गया है उनको हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।